हिंदी वालों का Selection इतना कम क्यों हो रहा है? उनके Selection का प्रतिशत घटता चला गया है। यूपीएससी की भेदभावपूर्ण नीति को जिम्मेदार ठहराया जाता है कि जो पेपर का जो स्तर है वो थोड़ा सा कठिन होता जा रहा है। मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। फ्रेंड्स, हर साल जब भी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के रिजल्ट डिक्लेयर होते हैं, इस पर बहुत जोश खरोश के साथ बहस शुरू हो जाती है कि हिंदी वालों का Selection इतना कम क्यों हो रहा है, और जनरली इसके लिए यूपीएससी की भेदभावपूर्ण नीति को जिम्मेदार ठहराया जाता है। तो मैं आज के अपने इस वीडियो में इस सच्चाई के बारे में बताऊंगा कि यदि ऐसा हो रहा है तो उसके कारण क्या है, और साथ ही साथ कि हमारे जो स्टूडेंट हैं Hindi Medium के, वे कैसे इस स्थिति का मुकाबला करें। तो आइए सबसे पहले शुरू करते हैं कि सच्चाई क्या है। आ, दोस्तों, 1979 से जब से हिंदी और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो लैंग्वेजेस हैं उनके माध्यम से सिविल सर्विस की शुरुआत हुई है, तब से मैं इससे जुड़ा हुआ हूँ। उस समय मैं आप सबकी तरह ही एक स्टूडेंट के रूप में तैयारी कर रहा था और बाद में चूंकि मेरी इसमें रुचि रही है तो लगातार मैं हर साल इस एग्ज़ामिनेशन को बहुत नज़दीक से देख रहा हूँ और पिछले कुछ सालों से तो मैं लगातार स्टूडेंट को गाइड ही कर रहा हूँ। देखिए, यह सच्चाई है कि Hindi Medium और इसमें आप दूसरे हमारे राज्य की जो भाषाएं हैं उन्हें भी शामिल कर सकते हैं कि उनके Selection का प्रतिशत घटता चला गया है। मैं अंडरलाइन करूंगा, घट नहीं गया है बल्कि क्रमशः घटता चला गया है। इसके लिए बाकायदे हमारे पास डेटा है और ये डेटा भी कोई काल्पनिक नहीं है या किसी प्राइवेट एजेंसी के द्वारा दिए गए नहीं है, बाकायदे यूपीएससी के द्वारा दिए गए डेटा हैं। उन डेटा के आधार पर बिल्कुल पूरे के पूरे विश्वास के साथ यह कहा जा सकता है कि जब से सिविल सर्विस के प्री एग्जामिनेशन में सी सेट इंट्रोड्यूस किया गया है, तब से Hindi Medium और दूसरे भाषाओं के Selection का प्रतिशत ड्रास्टिकली गिरा है। मैं आपके सामने कुछ डेटा रखना चाहूंगा। 2010 में टोटल मोटे तौर पर हम मान करके चलते हैं कि 12,000 स्टूडेंट मेंस के लिए सेलेक्ट किए गए, 12,000। इनमें से 4,200 स्टूडेंट यानी कि 4,200 स्टूडेंट Hindi Medium के थे। परसेंटेज के आधार पर लगभग 35%।
2011 में सी सेट लागू किया गया और देखिए कि क्या आंकड़े हमारे सामने आते हैं। मेंस के लिए 11,230 स्टूडेंट सेलेक्ट किए जाते हैं, जिनमें हिंदी वालों की जो संख्या है वह हो जाती है 1632। कल्पना करके देखिए कि 2010 में जो संख्या 4200 थी, ऐसा क्या हो गया कि एक साल के अंदर उसकी संख्या गिर करके 1600-1700 के आसपास हो गई, यानी कि 35% से रिड्यूस होकर के वो 15% पर पहुंच गई। लेकिन मामला यहीं पर खत्म नहीं हुआ। 2019 के जो हमारे पास लेटेस्ट डेटा आए हुए हैं उनमें यह संख्या तो और ज़्यादा दयनीय हो गई है और वो हो गई है 571 आउट ऑफ 11,467 परसेंट आप निकालेंगे तो नियर अबाउट 5%, यानी कि 2010 के 35% से Hindi Medium वालों का Selection मेंस के लिए 2019 तक आते आते केवल 5% रह गया है। मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा सॉलिड कोई रीज़न हम इसके लिए ढूंढ सकते हैं। सीधी सी बात है कि जब से सी सेट इंट्रोड्यूस हुआ है तब से हिंदी और जो दूसरी भारतीय भाषाएं हैं उनके Selection का परसेंटेज लगातार गिरता गया है। आइए अब इस तथ्य को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं कि यूपीएससी कैसे भेदभाव कर रहा है, कर भी रहा है या नहीं कर रहा है। फ्रेंड्स, जो मैंने अभी आपको डेटा दिए हैं ये प्री एग्जामिनेशन के हैं, राइट। आप जानते हैं कि प्री एग्जामिनेशन ऑब्जेक्टिव टाइप का है, जिसमें आपको ओ एम आर शीट दी जाती है और उसे आप भरते हैं, और जो कॉपी की चेकिंग होती है वो मशीन के द्वारा होती है। तो अब आप ये बताइए कि अगर यूपीएससी भेदभाव करना भी चाहे हिंदी और दूसरी भाषाओं में तो कैसे कर सकता है? क्या कोई तरीका हो सकता है? आप खुद सोच करके देखिए, आप खुद निष्कर्ष निकालेंगे कि नहीं नहीं इसमें तो कुछ भी नहीं किया जा सकता। लेकिन सच्चाई तो है कि हिंदी वाले बहुत तेजी के साथ बाहर होते चले जा रहे हैं। तो फिर सच्चाई क्यों है, कहाँ है? तो क्या आपको नहीं लगता कि इसका सही प्रमाण हमारे सामने मौजूद है कि हम इनफैक्ट सी सेट को ही क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं? आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि 2011 में इसे इंट्रोड्यूस किया गया था, तब तो ये बाकायदे मार्क्स में जुड़ते थे इसके मार्क्स। उस समय भी हमारी स्थिति इससे थोड़ी सी बेहतर थी, लेकिन दो साल के बाद इसको क्वालिफाइंग कर दिया गया और कुछ जो अंग्रेजी के क्वेश्चंस पूछे जाते थे अंग्रेजी भाषा से रिलेटेड, उसे निकाल दिया गया। लेकिन दुर्भाग्य से स्थिति बेहतर नहीं हुई। तो हमें यह भी सोचना होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है। दूसरी बात जो एक छोटी सी ही सही लेकिन कभी-कभी चर्चा में आ जाती है और उससे पूरी तरह से हम डिसएग्री भी नहीं कर सकते, वो थोड़ा सा ट्रांसलेशन को लेकर के है। ट्रांसलेशन थोड़ा सा कठिन किस्म का होता है। जो बोलचाल की भाषा होती है या जो न्यूज़पेपर्स की या जो मीडिया की लैंग्वेज है, यहाँ तक कि जो किताबों की भी जो भाषा होती है उससे हट करके वो थोड़ी सी बहुत ही टेक्निकल लैंग्वेज या कह लीजिए कि गूगल की भाषा हो जाती है।
वहाँ थोड़ी सी परेशानी Hindi Medium वालों को मैं मान सकता हूँ कि होती है, लेकिन वो परेशानी इतनी बड़ी नहीं है कि उससे परसेंटेज इतने रिड्यूस हो जाएं और इतनी बड़ी भी नहीं है कि आप उससे निपट न सकें। तो आइए अब हम लोग ये देखने की, जानने की और समझने की कोशिश करते हैं कि अगर यह सी सेट है तो अब इसका मुकाबला कैसे किया जाए। जहां तक मैं समझता हूं, एक बात हमें बहुत स्पष्ट रूप से समझ लेनी चाहिए और स्वीकार भी कर लेनी चाहिए कि ये जो सी सेट है ये रहेगा। मुझे नहीं लगता कि इसे हटा दिया जाए, इसके पीछे डिमांड करने वालों के पास कोई बहुत ठोस तर्क है। हाँ, ये बात अलग है कि ठीक है, ये बात देखने में आ जाती है कभी-कभी कि जो पेपर का जो स्तर है वो थोड़ा सा कठिन होता जा रहा है, इसे थोड़ा सा कम किया जा सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता व्यक्तिगत रूप से कि इसे हटाया जाएगा। और देखिए, वैसे भी सिविल सर्विस का जो चरित्र है और देश भी यही चाहता है कि इसका जो करेक्टर है वो इंक्लूसिव हो, यानी कि हर वर्ग के लोग, हर भाषा के लोग, देश के हर क्षेत्र के लोग इस सेवा में आएं। तो इस लिहाज से आइए अब देखते हैं कि किया क्या जाना चाहिए। फ्रेंड्स, स्टूडेंट्स से बात करते हुए, उन्हें गाइड करते हुए मुझे जिस तरह की समस्याएं समझ में आई हैं, उन्हीं के बहुत ही व्यावहारिक रूप को मैं आप सबके सामने पेश कर रहा हूं। सबसे बड़ी बात साइकोलॉजी की है। साइकोलॉजी की है कहने का मतलब यह कि हिंदी वाले, खासकर उसमें जो आर्ट्स ग्रुप के स्टूडेंट्स हैं, वो ये मान करके चलते हैं कि नहीं, सी सेट को शायद हम नहीं कर पाएंगे, ये बहुत ही कठिन विषय है। यहाँ मैं आपसे दो बातें कहना चाहूँगा। पहली बात तो ये है कि आप चाहे किसी भी फैकल्टी में हों, किसी भी डिसिप्लिन में पढ़ रहे हों, आपने पढ़ाई कर ली हो, लेकिन टेंथ तक तो आपने बाकायदे मैथ्स वगैरह पढ़ा ही है, आप जानते हैं, उसके बीज आपके अंदर मौजूद हैं। ठीक है, कोई रीज़न ऐसा रहा कि आपने फिर साइंस नहीं लिया, इंजीनियरिंग में आप नहीं गए और आपने दूसरी फैकल्टी आर्ट्स या कॉमर्स में आप चले गए, लेकिन इसका मतलब यह तो नहीं कि आप मैथ्स या जो आपके सी सेट में जिस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं उनसे आप बिल्कुल ही अनजान हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाइए कि नहीं, उसके बीज मेरे अंदर मौजूद हैं। जो दूसरी बात है उसके लिए मैं आपके सामने एक छोटा सा उदाहरण पेश करना चाहूँगा। जहाँ हाथी पाले जाते हैं वहाँ आप अगर कभी जाएं तो वहाँ आपको एक बड़ी विचित्र सी बात दिखाई देगी। जो हाथी का बच्चा है वह बहुत मोटी जंजीर से बंधा हुआ होता है, बहुत ही मोटी जंजीर से बंधा होता है।
लेकिन जो बड़ा हाथी है वो बहुत ही पतली जंजीर से बंधा हुआ होता है। तार्किक रूप से सोचेंगे तो ये आपको बड़ी विचित्र सी बात लगेगी कि बच्चा मोटी जंजीर से बंधा है और ये जो ताकतवर बड़ा हाथी है ये पतली जंजीर से बंधा है। इसके रीजन को ध्यान से सुनिए। कारण यह होता है कि जो छोटा बच्चा है वो बार-बार अपनी माँ के पास जाने के लिए जंजीर को खींचता है, बार-बार वहां जाना चाहता है और उसे रोकना जरूरी होता है, तो उसे मोटी जंजीर से बांध दिया गया है ताकि वो जंजीर को तोड़ ना सके। इसी बीच में होता क्या है कि वो बार-बार जंजीर को खींचता है, जंजीर के खींचने से पैर में या उसके गर्दन में घाव हो जाते हैं। धीरे-धीरे जब खींचेगा तो घाव हो जाएंगे। अब जब फिर से वो जंजीर से खींचता है तो फिर वो घाव बहुत तेजी से दर्द करने लगते हैं, फिर खींचता है और दर्द बढ़ता है। तो ये जो दर्द है वो उसके दिमाग में बैठ जाता है और इतना बैठ जाता है कि अब वो बड़ा हो गया है, बड़े आराम से वो उस पतली सी जंजीर को एक झटके से तोड़ सकता है, लेकिन वो दर्द उसके दिमाग में बैठा हुआ है तो कोशिश ही नहीं करता। दोस्तों, कहीं ऐसा तो नहीं कि सी सेट से घबराने वाले जो मेरे युवा साथी हैं वो भी इसी तरह की मानसिकता के कुछ शिकार हो गए हैं कि नहीं, हम सी सेट नहीं कर सकते, हमसे नहीं हो पाएगा, ये बहुत कठिन है। डेफिनेटली उतना आसान तो नहीं है, लेकिन इतना कठिन भी नहीं है कि आप इसे कर ना सकें और इस केवल इसकी वजह से आप सिविल सर्वेंट न बन पाएं। आफ्टर ऑल सोच करके देखिए कि आपने सिविल सर्वेंट बनने का फैसला किया है, एक बड़ा उद्देश्य निर्धारित किया है, तो अपने कद को, अपने एफर्ट को थोड़ा सा उस उद्देश्य के हिसाब से उठाइए, बढ़ाइए। ये एक चुनौती है, इस चुनौती को स्वीकार कीजिए। और क्यों नहीं कर सकते, बड़े आराम से आप इस चुनौती को स्वीकार कर सकते हैं। दूसरी जो बात है वह क्वालिफाइंग शब्द से जुड़ी हुई है। ये आपकी ताकत भी है और ये आपकी कमजोरी भी है। देखिए कैसे। कमजोरी इस मायने में है कि आपको लगता है कि अरे इस पेपर को तो क्वालिफाई ही करना है, तो क्वालिफाई करना क्या मुश्किल काम है, बड़े आराम से कर लेंगे। तो एक तरफ तो आपको ये पेपर कठिन लगता है, दूसरी तरफ चूंकि ये क्वालिफाइंग पेपर है तो आप सोचने लगते हैं कि इसे बड़े आराम से कर लेंगे, तो फिर आप मेहनत नहीं करते हैं। ये आपकी कमजोरी है। ताकत कैसे है? इस मायने में आपकी ताकत है कि केवल क्वालिफाइंग पेपर, इसके मार्क्स नहीं जुड़ रहे हैं, आपको केवल 33% स्कोर करना है, तो ये आपकी ताकत है। मतलब ये आपकी मेरिट लिस्ट को निर्धारित करने वाला पेपर नहीं है। तो आपके दिमाग में ये भी तो बात होनी चाहिए कि ये चूंकि आपके मार्क्स में ऐड नहीं होंगे, तो अगर हम इस तरीके की भी तैयारी कर लें कि 35% मार्क्स ले आएंगे तो बात बन जाएगी। अब सवाल उठता है कि इसके लिए किया क्या जाए।
फ्रेंड्स, इसके लिए मैं आपसे खासकर दो बातें करना चाहूँगा। बहुत लंबी चौड़ी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं बहुत सिद्धांत की भी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल व्यवहार की दो बातें आपसे करने जा रहा हूँ। पहली बात तो यह है कि आपको बाकायदे इस पेपर की तैयारी के लिए अपनी एक स्ट्रेटजी तैयार करनी चाहिए, एक रणनीति बनानी चाहिए। रणनीति से मेरा मतलब क्या है? आपका पूरा का पूरा सिलेबस है, उस सिलेबस में देखिए कंप्रहेंशन भी है, कुछ मैथ्स के भी क्वेश्चंस आते हैं, कुछ लॉजिक के भी आते हैं, कुछ रीजनिंग्स के भी आते हैं। इस तरह से अलग-अलग सेक्टर दिए हुए हैं और लगभग लगभग सभी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप देखिए कि आप उनमें से किन किन में अपने को कंफर्टेबल महसूस करते हैं। जहां तक कंप्रहेंशन का सवाल है, आप जानते हैं कि टोटल 80 क्वेश्चंस में से मिनिमम 25 क्वेश्चंस तो कंप्रहेंशन से आ जाते हैं। तो आपकी रणनीति से कंप्रहेंशन तो बाहर नहीं हो सकता, वो तो आपकी रणनीति में शामिल होने ही चाहिए। इसके बाद जो दूसरे सेक्टर बच जाते हैं, उन सेक्टर्स में से, उन सेक्शंस में से आप देखिए कि किन किन को आप कर सकते हैं। आप सभी को तैयार करने के चक्कर में मत पड़िए, उससे आप गड़बड़ा जाएंगे। कुछ को चुनिए, उन पर फोकस कीजिए और उन पर अच्छी तैयारी करनी शुरू कर दीजिए। और ये तैयारी आपकी शुरू से ही आरंभ हो जानी चाहिए। शुरू से ही आरंभ हो जानी चाहिए कहने का मतलब है कि ऐसा नहीं कि ठीक है परीक्षा से दो महीने पहले कर लेंगे, not at all. आप जैसे ही सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी में लगते हैं, रोज इसके लिए आप समय निर्धारित कर लीजिए कि आधा घंटा, कम से कम आधा घंटा मुझे सी सेट को देना है और जो मैंने अपने लिए सेक्शन चुने हैं उन सेक्शंस को मुझे बहुत अच्छे से तैयार करना है और इस तरीके से तैयार कर लेने हैं कि इसमें से मैं टोटल 40 क्वेश्चंस बनाऊंगा, मतलब 50% आपका स्कोर हो गया, और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मेरे क्वेश्चंस सही होंगे। अगर आप 40 क्वेश्चंस के बारे में नहीं सोच सकते तो 40% के बारे में सोच लीजिए, यानी कि 32 क्वेश्चंस आपके सही होने चाहिए। ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। तो पहली बात है कि आपको इसकी रणनीति बनानी चाहिए और दूसरी बात है लगातार इसका अभ्यास करते रहना चाहिए। आप जितना ज़्यादा अभ्यास करते चले जाएंगे, आप देखेंगे कि आप उतने ज़्यादा उसमें सिद्धस्थ होते चले जाएंगे, आपके लिए वो चीज़ें इजी होती चली जाएंगी। और अगर आप ऐसा करेंगे तो एक घटना आपके साथ और अच्छी घटित होगी, वो ये होगी कि धीरे-धीरे चीज़ें आपको इजी लगने लगेंगी। इजी जब लगने लगेंगी तो आपका कॉन्फिडेंस इंप्रूव होगा, और जब कॉन्फिडेंस इंप्रूव होगा तो सीधी सी बात है तो उसका इम्पैक्ट केवल सी सेट के पेपर पर ही नहीं पड़ेगा बल्कि ओवरऑल पड़ेगा। आपको लगेगा कि नहीं, I can do this, I can do this, I can do this. दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा करके आप बड़े आराम से सी सेट के पेपर को क्वालिफाई कर सकते हैं और इसके बाद फिर ऑटोमेटिक तरीके से हिंदी वालों का प्रतिशत बढ़ेगा। आप सोच करके देखिए, अगर बांध में ही पानी नहीं होगा तो नहरों में पानी कहाँ से आएगा?
अगर Hindi Medium और दूसरी भारतीय भाषाओं के स्टूडेंट मेंस तक ही नहीं पहुंच पाएंगे तो आप बताइए कि फाइनल सिलेक्शन होगा कहां से। मुझे जो सबसे बड़ी बात लगती है सी सेट को लेकर के, या जो आखिरी बात है छोटी सी, वो ये है कि ट्रांसलेशन जो थोड़ा सा कठिन होता है। देखिए, आपको जनरल इंग्लिश की तैयारी करनी है, वो भी क्वालिफाइंग पेपर है, आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। तो थोड़ी सी जो इंग्लिश की जो टर्मिनोलॉजी होती है उन पर थोड़ा सा काम करें, थोड़ी सी अंग्रेजी को बेहतर बनाने की ओर जाएं। तो ऐसे में होगा ये कि मान लीजिए कि कोई एक ऐसा शब्द आ गया है जिसे आप नहीं समझ पा रहे हैं, तो जब आप अंग्रेजी का शब्द देखेंगे तो वो आपकी समझ में आ जाएगा, इससे भी आपको मदद मिल जाएगी। और अगर ये काम आप करते हैं तो मैं आपको एश्योर कर सकता हूं कि सी सेट का पेपर आपके लिए न तो इतना डरावना रह जाएगा और न ही ये कोई इतना बड़ा समुद्र बन जाएगा जिसे आप लांघ न सकते हो। फ्रेंड्स, मेरे सामने प्रमाण आते हैं कि जनरल स्टडीज़ के फर्स्ट पेपर में स्टूडेंट ने 65% मार्क्स स्कोर किए हैं और अनफॉर्चुनेट पार्ट ये है कि सी सेट में उसके टोटल 65 मार्क्स थे, यानी कि एक मार्क के लिए वो चूक जाता है और सिविल सर्वेंट बनने से हमेशा के लिए बाहर हो जाता है। सोच करके देखिए कि उसके अंदर कितनी पीड़ा हमेशा हमेशा के लिए समा गई होगी। मैं आपको एश्योर करता हूं कि अगर आप थोड़ा सा इतना कुछ कर लेंगे तो डेफिनेटली ये जो यूपीएससी का प्री एग्जामिनेशन है आपके लिए कठिन नहीं रहेगा, आप इसे क्वालिफाई कर जाएंगे और एक बार जब मेंस में पहुंच जाएंगे तो डेफिनेटली सफल होने की संभावनाएं पहले से कई गुना ज़्यादा बेहतर हो जाएंगी और हिंदी वालों का प्रतिशत अच्छा होता चला जाएगा। फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, दूसरों के साथ इसे शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करें और हम लोग अब Instagram और टेलीग्राम पर अवेलेबल हैं, इसके लिंक नीचे दिए गए। मेरी शुभकामनाएं आप सबके साथ हैं। नमस्कार।